Hello friends, welcome back to my channel RS creative. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बाइक वॉशिंग, पॉलिशिंग और चेन क्लीनिंग कैसे करें। जो कि आप देख पा रहे हैं, मैं ये बाइक मैंने बाहर वॉश कराई है जिसका चार्जेस ओनली 30 रुपीज़ होता है। और ये बहुत ही बढ़िया से ये इन्होंने बाइक मेरी क्लीन करी। और मेन चीज़ जो मैं इस वीडियो में लाया हूँ वो कि बाइक की चेन को हम कैसे मेंटेन करें, कैसे क्लीन करें और उस पर कौन से लिक्विड, कौन से केमिकल्स अप्लाई करें जिससे हमारी चेन को कोई हार्म ना पहुँचे। चलिए आगे देखेंगे हम बाइक में कैसे हमको चेन ल्यूब, चेन क्लीनिंग करनी है। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये है motul कंपनी का chain lube, जो कि बहुत ही बढ़िया और बेस्ट इन क्लास माना जाता है चेन की मेंटेनेंस के लिए, जो कि चेन पे अप्लाई होता है और बहुत अच्छे से चेन को प्रोटेक्ट करता है किसी भी तरह की गंदगी से। और साउंड जो चेन में आने लगती है कुछ टाइम के बाद चलने के, जब इसका ऑयल ड्राई हो जाता है, तो हम इस chain lube को यूज़ करके अपनी चेन की लाइफ बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको इसमें पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि हम आपको किस तरीके से इस chain lube को यूज़ करें, अप्लाई करें और कैसे अप्लाई और कब अप्लाई करना चाहिए। देखिए, जैसे कि मैंने बाइक वॉश कराई, वॉश कराने के बाद मैंने इसमें चेन पे बहुत अच्छी तरह से प्रेशर लगवा के और इस चेन की जितनी भी आउटर डस्ट थी वो सारी हटा दी है। देखिए आप, चेन बिल्कुल क्लीन दिखाई दे रही है और बिल्कुल साफ़ है। अब हम इसमें क्या करना है, अपनी बाइक को हम मेन स्टैंड पे लगाकर हम अपनी बाइक का इंजन स्टार्ट कर देंगे। इंजन स्टार्ट करने के बाद अपनी बाइक को हम गियर में डाल के और इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे हमारा रियर व्हील जो है ये रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, देखिए रियर व्हील हमारा रोटेट होने लगा है। अब इस तरीके से धीरे धीरे बहुत ही हल्के हाथ से हल्की क्वांटिटी में हम इसमें chain lube को लगाना स्टार्ट करेंगे, सिर्फ चेन पे। और ये देखिए साइड से थोड़ा इस तरीके से लगाएंगे इसे, जिससे कि पूरा हमारी चेन कवर हो जाए। और थोड़ा हम इसके चेन की बैक साइड से भी इसको अप्लाई करेंगे, जैसे कि ये देख पा रहे हैं आप, हम इसको यूज़ कर रहे हैं, जिससे हमारी पूरी चेन जो है इस जो लिक्विड होता है इसके अंदर, इससे पूरी कवर हो जाए और हमारी चेन में लुब्रिकेशन बना रहे।
<clears throat> आजकल मार्केट में बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स लोग देखते हैं, करते हैं और बताते हैं कि चेन को इस तरीके से वॉश करें, ऑयल डालें, इसमें पेट्रोल डालें, डीजल डाल के साफ़ करें, बट वो हमारी चेन के लिए थोड़ा हार्मफुल होता है। चेन के अंदर हमारे रबर के रिंग्स होते हैं जो कि वो उससे पेट्रोल से ख़राब होने की चांसेस होते हैं और जल्दी हमारी चेन की लाइफ भी ख़त्म हो जाती है। बट पानी से आप वॉश कराएं अच्छे से और इस chain lube को यूज़ करें तो हमारी चेन की लाइफ बनी रहती है और ये किसी भी तरह की आवाज़ भी नहीं करती है। जैसे कि मैंने अब इस पर अप्लाई कर दिया तो चेन में जो हमारी थोड़ी साउंड थी, आवाज़ आ रही थी, वो आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। आप चाहें तो देखिए थोड़ा सा अंदर की साइड से भी इस तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इस व्हील को हाथ से रोटेट करके थोड़ा अंदर की साइड में भी इस तरीके से देखिए अप्लाई कर रहा हूँ कि जिससे हमारी पूरी चेन जो है इस ल्यूब से कवर हो जाए। और इस ल्यूब की ख़ास बात ये होती है कि इस ल्यूब पे ईज़िली मतलब जो डस्ट होती है वो मिट्टी वगैरह चिपकती नहीं है। बाकी नॉर्मल हम मोबिल ऑयल वगैरह भी यूज़ कर लेते हैं बहुत से लोग, तो उस पर ज़्यादातर डस्ट चिपक जाती है और वो छुटती नहीं है, बहुत दिक्कत आती है। तो ज़्यादा डस्ट आने से भी हमारी चेन ख़राब होने के चांसेस होते हैं। बट ये chain lube जो है ये डस्ट को चिपकने नहीं देता ज़्यादा और बहुत ही अच्छा वर्क करता है। अब ये इसकी प्राइस की मैं बात करूँ तो ये मैंने 2019 में ख़रीदा था। जैसे अगर आप देख पा रहे हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी 8वें महीने की 2019 की है और ये 245 रुपीज़ में मैंने परचेज़ किया था। और ये एक बॉटल आपकी तकरीबन एक साल से ज़्यादा आपकी चल जाएगी, जो कि मेरी 2 साल से ज़्यादा हो चुके हैं और अभी तक चल रही है। और आप एक बार लगाने के बाद 2-3 महीने आपको लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। अगर इन केस ज़रूरत पड़ती भी है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, तब भी ये बहुत काफ़ी चलेगा। दूसरा आप ये देख पा रहे हैं मेरा ये side mirror जो है एक साइड का टूट चुका है, क्योंकि मैं बाइक अपनी खड़ी करी तो दीवार में टकराने से ये मेरा side mirror टूट गया। और ये थोड़ा बड़े होते हैं, बाहर निकले हुए होते हैं तो दिक्कत करते हैं। तो जिसका ऑप्शन मैं ये लेकर आया हूँ, आप ये देख सकते हैं सोको कंपनी का ये साइड मिरर्स हैं जो कि रेड कलर में है, रेड मैट फिनिश में है और ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के हैं और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मैंने इनको परचेज़ किया है, जिसकी कीमत मात्र 200 रुपीज़ है। 200 रुपये में मैं नहीं समझता कि कुछ आपको मिलेगा। और इससे अच्छा कंपनी के भी मिरर्स आप लेने जाएंगे तो 500 से 600 रुपये में आपको मिलते हैं, बट ये मार्केट में बहुत छोटे कॉम्पैक्ट साइज़ के हैं। और सबसे बढ़िया बात इसकी है ये आपको बाइक के बॉडी कलर में मैच करके मिलते हैं। हम देख पा रहे हैं आप ये रेड कलर है, बहुत ही बढ़िया कलर लग रहा है और मेरी बाइक से भी मैच हो रहा है। ये आपको हर कलर में मिल जाएंगे जिस कलर की आपकी बाइक है। चलिए हम इसको इंस्टॉल करते हैं और आप देखिए।
जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, मैंने खुद ही घर में अपने आप इस साइड मिरर्स को देखिए इंस्टॉल कर लिया है और ये कितने मेरे हैंडल के भी अंदर आ रहे हैं और इसमें विजिबिलिटी बहुत अच्छी है। आप इसमें बाइक पे बैठने के बाद भी आप देखेंगे तो पीछे का आपको इसमें क्लियर दिखाई देगा। ऐसा नहीं है छोटा होने की वजह से पीछे का दिखाई ना दे, बहुत अच्छा दिखाई देगा। और ये लुक वाइज भी बहुत बढ़िया लग रहे हैं और बाइक का लुक भी थोड़ा एनहेंस कर रहे हैं। देख पा रहे हैं आप ये आजकल मार्केट में मैंने देखा कि हैंडल वाले भी मिरर्स हैं, बट वो भी मुझे थोड़े ठीक नहीं लगे क्योंकि वो भी बाइक खड़ी करने में दीवार से लग के या इधर उधर टकरा जाते हैं और वो टूट जाते हैं। बट ये इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और बिल्कुल अच्छे लग रहे हैं और बिल्कुल बाइक से पे सूट भी कर रहे हैं रेड कलर के ये। और इसमें हमारे टूटने का भी डर नहीं है और इसकी प्लास्टिक क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और मुझे बहुत ही बढ़िया लगे और बहुत ही बढ़िया फिटिंग आई है। और ये आपकी किसी भी बाइक में फ़िट हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको इसी बाइक में इंस्टॉल करें। आप कोई सी भी आपके पास बाइक है, आप उसमें हर बाइक में इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये देखिए बहुत बढ़िया लुक आ रहा है। और ये मैंने अपने सिटी की लोकल मार्केट से परचेज़ किया है और ये आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। मैं ऑनलाइन का भी आपको इस पर लिंक दे दूँगा, बट ऑनलाइन में थोड़े से प्राइस ज़्यादा हो जाते हैं। लोकल मार्केट से आप परचेज़ करेंगे तो बहुत ही कम प्राइस में आपको मिल जाते हैं और आप चेक करके ले सकते हैं। कोई ब्रोकन डैमेज वगैरह का भी आपको कोई इशू नहीं रहता, आप अच्छी तरह चेक करके ला सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। <clears throat> अब जैसे कि मैंने बाइक वॉश कराई थी, तो अब इसमें अब आगे हम अपनी बाइक को प्रोटेक्शन कैसे करें कि हम जैसे बाइक हमारी यूज़ नहीं, बहुत कम यूज़ होती है तो उस पर डस्ट वगैरह आ जाती है खड़े खड़े, फिर दोबारा से वॉशिंग करानी पड़ती है। तो अब उसके लिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये मैपल कंपनी का इंस्टा शाइन, जो कि सिर्फ 20 रुपीज़ में आपको मार्केट में कहीं पर भी मिल जाएगा। ये एक स्पंज होता है, इसमें पहले से ही आपका पॉलिश लगा हुआ होता है। सिर्फ 20 रुपीज़ में आप इस पॉलिश पैड को पूरी बाइक पे अप्लाई करके अपनी बाइक को वाटर प्रूफ कर सकते हैं और डस्ट प्रूफ कर सकते हैं। जिसे लगाने के बाद आपकी बाइक पे डस्ट आएगी तो आप हल्का सा कपड़ा मारेंगे तो फिर इस पे डस्ट रुकेगी नहीं, सारी डस्ट रिमूव हो जाएगी, जो कि बहुत ही बढ़िया है। 20 रुपीज़ में कोई ज़्यादा प्राइसेस नहीं है। तो चलिए आइए इसको स्टार्ट करते हैं लगाना। जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, मैंने इस पॉलिश को पूरी बाइक पे अप्लाई कर दिया और बहुत ही अच्छा ग्लो और शाइन इस बाइक पे आ गई है। नॉर्मली ये जो है प्लास्टिक के लिए भी बहुत बढ़िया होता है। देखिए प्लास्टिक पार्ट्स जो होते हैं आपके मैट फिनिश में, उसको भी बहुत अच्छी शाइन दे देता है, उसकी भी लाइफ बढ़ाता है। बट ये आप बॉडी पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं और ये ड्राई होने के बाद आपकी बॉडी पे ज़रा सी भी डस्ट रुकने नहीं देगा। जो भी डस्ट इस पर आएगी उसको आप बहुत ही अच्छे से क्लीन कर सकते हैं और आपकी बाइक में दोबारा से।
इस प्रोडक्ट को आप फ्रेंड्स मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसे एक बार लगा लिया, पूरी बाइक पे अप्लाई कर दिया, उसके बाद भी इसमें काफ़ी जो है पॉलिश बचा रह जाता है। तो आप इसको इसी तरह पैकेट में रख कर और कहीं पर भी सेफली रख सकते हैं और बाद में दोबारा ज़रूरत पड़ने पे इसे आप यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छी शाइन आ चुकी है बाइक पे और बहुत ही बढ़िया लग रही है बाइक अब। और इस पर अब मुझे आगे आने वाले समय में मतलब डस्ट की भी टेंशन नहीं है। मैं इस पर हल्का सा कपड़ा लगाऊंगा और जो है मेरी बाइक बिल्कुल एकदम शाइनी दोबारा से वैसी ही हो जाएगी। सो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं इसी तरह आपके लिए वीडियो लाता रहूं। और जो भी आपके सजेशन होते हैं, जो भी आपको कमी लगती है, इम्प्रूवमेंट के एरियाज़ लगते हैं जो कि इम्प्रूव करना चाहिए मुझे अपनी वीडियोस में, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे अपने सजेशन देते रहें कि जो भी इम्प्रूवमेंट करना है। और हमारे इस चैनल को आप शेयर भी करें, दूसरों तक पहुंचाएं और बहुत अच्छा लगता है आप लाइक करते हैं हमारी वीडियोस को। So thank you for watching this video.